R9TV से बातचीत में यूपी के उपमुख्यमंत्री दिनेश शर्मा ने कहा है कि दिल्ली सरकार के पाँच साल का विकास की कलई खुलकर सामने आ गई है। PFI को लेकर उन्होंने कहा कि 108 गिरफ्तारियाँ हो चुकी हैं और अभी और गिरफ्तारियाँ होनी बाकी हैं।
यूपी सरकार के डिप्टी सीएम डॉक्टर शर्मा साथ साथ दिल्ली चुनाव कैसे देखते हैं आप? क्योंकि लगातार कहा जा रहा है कि आम आदमी पार्टी ने जो सब्सिडी लोगों को दे रख दे रखी है, भारी पड़ रही है।
देखिए आम आदमी पार्टी ने बिजली के नाम पे सब्सिडी की बात करी थी। दो और 600 करोड़ की सब्सिडी को लेकर प्रदर्शन, धरना और तमाम चीज़ किया था। तेईस सौ करोड़ से ऊपर का सब्सिडी उन्होंने बिजली में दी है। तो ये इनका दिखावा है। कहा पाँच हज़ार बसें खरीदेंगे, साढ़े चार हज़ार के आसपास ऊपर बसें थीं, उनमें से भी तीन चार सौ बसें और कम हो गई बेड़ा जितना उनका था बसों की संख्या थी उसमें से भी कमी हो गई, पाँच हज़ार में से एक बसें भी नहीं आई। आ, कहा कि पानी को एक शुद्ध जल पहुंचाएँगे, आज सबसे ज़्यादा प्रदूषित जल कहीं है तो दिल्ली में है। झुग्गी झोपड़ियों को देने का कहा तो तो माननीय मोदी जी को धन्यवाद देना चाहिए कि उन्होंने झुग्गी झोपड़ियों को नियमित करने का काम माननीय मोदी जी की कृपा से हुआ है। तो चारों तरफ वो अपने बात से पीछे हुए, एक भी स्कूल नहीं खोल पाए। उत्तर प्रदेश में आप देखो योगी जी की सरकार है, 205 विद्यालय हम लोग नए खोल चुके हैं, उनको चलाने शुरू कर दिया ढाई साल में, और 100 और नए विद्यालय बन रहे हैं। कुछ विद्यालय पाँच छः सात दस विद्यालय अच्छा करके उनको टेलीविज़न पर बार बार दिखा के कि शिक्षा में सुधार हो गया। ये छलावा है और इस छलावे को यहाँ की जनता समझ गई है। इसलिए ये अब केजरीवाल जाने वाले हैं और भाजपा आने वाली है।
तो ये डॉक्टर दिनेश शर्मा थे जो साफ तौर पे कह रहे थे कि आम आदमी पार्टी ने जो झूठ का पुलिंदा बाँध रखा है, अब जनता के सामने नजर आ रहा है। कैमरामैन राहुल के साथ Amit Dubey, R nine TV, Delhi.